नमस्कार आदाब सत्रीयकाल कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर परमजीत आप देख रहे हैं डॉक्टर एडूकेशन वेल्कम बैक और आज हम बात करेंगे आपके बालों के बारे में जी आँ हैर फॉल बहुत ही बड़ी और लगातार बढ़ती जा रहे ही प्रॉब साल की उमर भर से केवल 30-35 साल की उमर से नोटिसिबल हैर लॉस शुरू हो जाता है और यही 60 साल की उमर तक जाते जाते 65-70% मेल्स हैर लॉस से पीडित होंगे अलोपेशिया बहुत कॉमन हो गया है और यह मैं तक जीमिसीमित नहीं है विमिन में भी फीमेल्स में भी 50-75% साल की उमर तक जाते जाते उनके बाल जाने शूव हो जाते हैं कि मेंस में लेट उता है में मएं पहले होता है में में की मेंजर प्रॉब्लम है बहुत ज्यादा मातरा में सवाल आते हैं हैर लॉस के लिए कि या करे हैं Litिए करे कहीं मुझे अच्छानी लग रहा है जर्ट बना रहा है कोई सिरम बना रहा है किसी चीज में Minoxidil डाला हो Minoxidil के बाले में हमने आपको बताया बुरी चीज नहीं है लेकिन Minoxidil बन करते ही आपके बाल फिर से चले जाते हैं तो हमने सोचा कि और अच्छा प्रोड़क्त क्या है जो यूज कर सकता है तो Research के बाद प्रोड़क्त निकल कर आया है यह है उस तरह का Hair Growth Vitalizer Hair Growth Vitalizer है उस तरह का और यह Vitalizer जो है इसके अंदर Basic Combination है बहुत सारे Ingredients का और ऐसे Ingredients हैं जो Hair को नुकसान नहीं पहुचाएंगे और Growth Promote करेंगे One of the best product in the market जो ढूंड के निकाला है वो यह है One of the best product है जो आप इस्तमाल कर सकते हैं एक अच्छा modern scientific research based अगर solution चाहिए आज इसके बारे में आपको समझाएंगे क्या research है इसमें है क्या उसका काम क्या है बाल जाते क्यों हैं कैसे वापस आएंगे पलानार हो एवरी थिंग विल एक्स्प्लेंड आप दिस एंड हैपॉट तो एवरेज मात्रा में एक एडल्ड के अंदर एक लाख दस हजार हैर पॉलिकर होते हैं और वो ग्रो होते रहते हैं गिरते रहते हैं ग्रो होते रहते हैं गिरते रहते हैं ग्रो होते रहते हैं सौ बाल गिरना एक दिन में common है तो कि ग्रो भी होते रहते हैं यह balance है ग्रो और बच्पन में ग्रोथ जादा होती है इसलिए बाल growth रहते हैं फिर एक एज के पाद growth कम हो जाती है आगे जलके growth और ज़ादा कम होते हैं g coherence का और गिरने का इसको cycle बोत है यह तीन phases में होती है paragraph vegan निया धेन œ पहली cycle agent Canadian мतलब जब hair grow हो रहा है जब hair बन गया है बाहर निकल गया है इसकाल से grow हो रहा है, इसको लगते हैं 3 साल, 3 साल तक grow हो सकता है, plus minus हो सकता है, approximate, एक बाल, एक बाल की बात हो रही, एक बाल 3 साल के आसपास grow करेगा, फिर ketagen का मतलब है, कि वो एक transition phase है, transition phase मतलब anagen से telogen में जाने के लिए ketagen है, ये transition phase को 3 हफते लग सकते हैं, एक बाल grow होते ह होते होते हैं, 3 हफते में telogen phase में जाएगा, जहां मतलब telogen मतलब hairs are dying, वो बाल मरने लगेगा, fall होने लगेगा, पतला होके गिर जाएगा, तो एक बाल 3 साल तक grow होगा, फिर 3 हफते के बाद telogen phase में जाएगा, telogen phase में वो 3 महीने तक चलता है, और फिर बाल गिर जाता है, उस जो सबसे बड़ी चीज होती है टी लोगन पेज हो ज़ो होता है जो हैर्वार तीन महीं चलता है वह प्रॉलांग हो जाता है इतना लंबा चलेगा तो आपके बहुत सारे है और इनाजन पेज उसकी शुरुवात होने में समय लग जाता है वो घुसी नहीं पाता उसमें तो बाल इस दौरान क्या होंगे पतले होते जाएंगे उनकी density कम होती जाएगी और जादा जो घने घनापने कम होता जाएगा गिरने शुरू हो जाएगे एक तो हैर आते भी कम है और आते भी हैं तो अच्छे नहीं आते तो वो भी गिर जाते ह कया है इसका solution इसका solution है एक complete balance एक सबसे basic solution मैं आज तक बोलता है हो हैर के nutrition पर काम बहुत जरूरी है हैर के लिए complete nutrition से स्याव आपके अंदर खाने वाला nutrition भी और लगाने वाला ली आज तक हमें लगता था कि लगाने वाले nutrition का टेक्निकली ओईल का बहुत जाधा रोल नहीं है लेकिन यह ओई इसमें क्या खास है ऐसी चीज जो आपको आपके बालों को क्या चाहिए आपके बालों को प्रोटीन्स वाइटमिन्स और लिट्री आपके बालों को फैक्स भी चाहिए आपके बालों को सफिशेंट न्यूट्री न्यूट्रीशन चाहिए ताकि उसको प्रोटेक्ट भी कर सके और इंफेक्शन से बचाना है ऐसी वैसी चीज़ों से बचाना है उसमें यह प्रोडक्ट आपके काम आएगा अब यह क्या है और इसमें कैसा है यह जो प्रोडक्ट है हैर ग्रोथ वाइटलाइजर फ्रॉम उस तरह इसमें क्या है आज हम जानेंगे इस प्रोडक्ट में बेसिकली 33 33 वाइटल न्यूट्रियंट्स हैं जो हैर को कंप्लीट हैर केर देते हैं स्पेसिफिकली आपके इंडिविजुलाइज जो भी आपका प्रॉब्लम है उस हर एक प्रॉब्लम को कैसे यह सौट करता है सबसे बड़ा जो सबसे मुझे जो इंट्रीग किया था इसके जो इंग्रीडियंट है वो है रिडेंसाइल रिडेंसाइल एक ब्रेक्थू नया प्रोड़क्ट आया है जो अभी अभी थोड़े तुनों कुछ टाइम पहले ही लॉंच हुआ है जो पहले निकला है इजात हुआ है यह हैर लॉस के अगेंस्ट काम करता है वन अफ बेस्ट ऑल्टरनेटिव हैं यह हैर ट्रांस्प्लांट का अल्टरनेटिव है से तरह संप्लिक रिडेंगे और रिडि रिजार्च में भी एडिकार्ज देन्सा रिडीम नसदै लिवर फटर ट्री थो रिदेनीखन पर डिठ कर सकते है टूल चीरीडेखर अरी जडेरिकलो मेडिकल कर ट्रीड ठिर Mais Leg Constance li देता है, so this is a very good thing and the most important aspect here is this की इसके अंदर read and silence, the second thing which it has is called saw palmetto, saw palmetto, one of the commonest or popular herbal hair loss treatment है, hair loss, herbal treatment में जो चलाया जाता है, hair fall reduce करने के लिए saw palmetto, इसके अलावा, hair की strength को, उसके hair roots को strong करने के लिए इसके अंदर omega 3, omega 6 है, keratin and collagen है जो के hair के अंदर जो protein है, उसको थोड़ा strong करेंगे, boost करेंगे, 7 अलग-अलग vitamins हैं, जो hair को नरिश करेंगे, protein भरपूर है, 17 amino acids के हैं, repair करेंगे जो आपके hair के damage को, और 3 minerals है, यह mineral से क्या होता है, hair gray नहीं होते, तो टेक्निकली कोई भी इसको इसको इस्तमाल कर सकता है, anyone who wants की hair fall हो रहा है, hair fall से बचना है, और complete hair care में इसको include कर सकते हैं, literally अब मैं इसको prescription में भी लिखने लगा हूँ, कि भी hair को की पूछते हैं रोग, hair oil कौन सा यूज करें, तो यह hair oil, so this is basically a hair oil, you should definitely try this, include this in your routine, और यह क्या करेगा, hair growth को boost करेगा, hair fall को prevent करेगा, hair graying को रोकेगा, thickness बड़ी करेगा, split ends कम करेगा, और एक complete nutrition देगा, बाहर से लगाने वाला nutrition hair को, बाकी आपको खाना तो पड़ेगा, important है, अपना खुद का nutrition भी अच्छा चाहिए, this itself plus in addition, this is also non-greasy, non-oily kind of a feel है, तो आप इसको लगा सकते हो, best option होता है, इसको रात को लगा के छोड़ दो, overnight, जिसमें पूरे area में scalp पे, और सुवे उठके अपना regular बात कर लीजिए, उससे, minimum इसको आपको 90 days use करना पड़ेगा, regularly तब आपको visible difference दिखेगा, minimum 90 days का, क्योंकि hair follic genetic problem है, slowly growth होती है, तो result दिखने में में time होगा, और result हर एक एक जैसे नहीं होगे, but results होगे, that is very very important, क्योंकि genetic predisposition होता है, अगर आपने बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया, stress लिया, you know what I told about hair loss in my last video, बहुत सारे videos में बताया हूँ, अगर बाकी सारे factors टिक नहीं हैं, और सिर्फ एक चीज़ करेंगे, तो best result नहीं बिलेगा, best result के लिए, हर angle से अपनी गलती ढूंडो, और hair oil के लिए, this can be used, although ये भाई साब men वाला product जादा करके बेचा जाता है, for men लिखा हुआ है, लेकिन ये कोई भी use कर सकता है, female use कर सकते है, women use कर सकते है, किसी भी उमर के लोग use कर सकते है, right, आप इसको, अगर आपके बालो, बालो में problem है, बाल जा रहे है, then you can use it, इसका link मैं नीचे description में दे द from Ustara with RidenCyle, so this is all, thank you so much, stay connected, stay healthy.